दिली दे उपमुख मंत्री मनेश सी सोधिया ने केंदर सरकार नों अपेल किती है कि ओहो क्रोना तो बचा ले चलाई गई तीका करण मोहिंदा मजाक ना बनाए कोविड टीका करण ले केंदर निशाना साथ दियां से सोधिया ने के है कि वैक्सिन दी किलत करके दिली वेच 18 तो 44 साल उमर वरग दे लोका ले सारे 400 टीका करण केंदर बंद कार दिते गए ने 45 साल जां इस तो वाद उमर दे लोका लेगी को वैक्सिन सेंटर बंद ने उना के है कि दिली सरकार ने मोडर ना ते फाइजर कंपनिया नाल टीकें दी सप्लाई बारे सिधे तोर ते राब्ता किता सी सिसोधिया ने किया है कि पार उना ने सानुए केंदिया सिधे ठीके वेचन तो नहा कार दिती कि उना दी इस मामले बीच केंदर सरकार नाल गाल बात चल रही है युवाओं के लिए वैक्सीन का एक भी सेंटर शुरू नहीं हुआ कई राज्यों के कई जिलों में और जहां शुरू भी हुए वहां बंद करने पड़ रहे हैं क्योंकि वैक्सीन एवलेबल नहीं है वैक्सीन कहा गई मैं कई बार कह चुका हूँ कि इसके लिए पूरी तरह से केंदर सरकार जिम्मेदार है आज अगर देश कोरणा की मार्ज हिलने के लिए मजबूर है तो इसलिए क्योंकि केंदर सरकार वैक्सीन का ठीक से मैनेजमेंट करने में पूरी तरह से फेल हुई है केंद सरकार की जिम्मेदारी थी कि वो पूरे देश के लिए वैक्सीन उपलब कराए हमने युवाओं के लिए केंद सरकार से वैक्सीन वांगी तो सेंटर ने कहा भई आपको केवल चार लाख मिलेगी आप ग्लोबल टेंडर करके ले लीजिए हमने मौडर्ना फाइजर जॉ जॉंसन जॉंसन इन तमाम कंपनियों से संपर्क किया तो मौडर्ना और फाइजर ने अब तक हमें बता दिया है कि वो केवल केंद सरकार से बात कर रही है वो किसी भी राज़े सरकार को सीधे प्रक्यॉर्मेंट नहीं दे रही है तो केंदर सरकार से कहो कि भाई देशी सबस्마 Buffalo Security उभी त्ट सब्सकतिों करने थिए पीर से उन्सेद मंगा लो तो आप सब्सक्राइब스ार्प्तों नहीं को मगा लो तो केंफ़ सरकार मंजूर ही तो नहीं देती उनको कहते हैं आप सिधे खरीद लो राज़सार्कार हैं सिधे एक खरिदने के लिए कंपनियों से बात करती है तो कहते हैं कि वो कंपनिया बताती है जिक कैंद सरकार हम से बात करें तो यह क्या मजाग बना रखा है वेक्षीन को ले हुआ साड़ा डेली इंटरनेशनल एडिशन पड़न देले ही लॉग इन करो साड़ी वेबसाइट ते www.apnapunajabmedia.com ते से दे नाल ही तुसी ये थे साड़ा डेली इपेपर विपार सक देओ ते जो अल्धी विजिट करो साड़ी वेबसाइट ते